जह हिंदी प्यारे सातियों कैसे हो आप सब बिलकुल मस्त होंगे आपके अपने इस यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहां पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आप जूनियर एक्जिकेट्व बन जाते हो तो आपको पहले महिने में कितनी सैल्डे मिलेगी इस टोपिक के ओपर हम यहां पर बात करने वाले हैं जो एयरपोर्ट अथोरिटी ओफ इंडिया से वेकेंशिया निकली हुई है उसमें दो तिन अलग अलग तरिके की वेकेंशिया हैं जिसमें एक है जूनियर एक्जिकेट्व जिसका हम फिलाल में सैल्रेसलिप का वीडिय इसके आलावा कि जो दो अन्यव हैं उनका भी हम बिलकुल कल आपको वीडियो इसी चैनल के बारे में चालता हो जाएगी अब यहाँ पर हम बात करते हैं इनकी salary slip के बारे में कि यदि आप junior executive बनते हो airport authority of India में तो आपको पहले मेने के कितनी salary मिलेगी बहुत इंट्रेस्टिंग का topic है बहुत motivation है आपको बहुत अच्छा कासा motivation मिलेगा इसकी salary को जानकर क्योंकि हम जो भी आज जबर्दस तरीके से मह जैनत कर रहे हमारा सपना है कई पर अच्छी नोक्री लगना हम एक अच्छी नोक्री लगना चाहते हैं उसके पीछे हमारा ऐक सबसे बड़ा कारन होता है वह生已經 हमें यहीं पर बहुत अच्छी खासे सैलरी मिलती है तो वहां पर काम करने में बहुत ही अच्छा खासा मज़ा आता है तो यहां पर मैं इसके सैलरी स्लिप के बारे में बताने वाला हूं बहुत अच्छी कासी सैलरी मिलती है वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप मत करना लास तक दे होगे क्योंकि यहां पर बहुत ही शांदार वाली सेलरी मिलती है तो अब हम अपने इस वीडियो की सुरुवात करते हैं और इस वीडियो में मैंने जितने भी डाटाओं का उप्योग किया है वह बिल्कुल 100% authentic है इसलिए आप इस सेलरी सिलिप के उपर बिल्कुल 100% विश्व सकते हैं तो अब हम अपने इस वीडियो की सुरुवात करते हैं प्लिज आक बार चैनल को जरूर सब्सक्राब कर लो और वीडियो को अब भी तक लाइक नहीं किया तो प्लिज एक बार वीडियो को भी लाइक कर दो और आपका अपना यूटूब चैनल है हम आपको बहुत अच्छी जानकारी प्रोवाइड करवाते रहते हैं सेल इसलिप के माध्यम से हम आपको मोटिवेशन देने की कोशिज करते रहते हैं तो जब हम आपको अलग-अलग तरीके से मोटिवेट करने की कोशिज कर रहे हैं आपको बहुत इंटरस्टिंग जानकारी देने की कोशिज कर रहे हैं तो आपका भी इतना तो बनता है कि आप भी हमें मोटिवेट करें और हम आप वीडियो के पर को लाइक करोगे एक बहुत प्यारा सा कमेंड करोगे और चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो अब हम अपने इस वीडियो की सुरुआत करते है सबसे पहले मैं इसके बारे में बेसिक इनफोर्मेशन बता देता हूँ प्यारे सात्यों ग्रूप B की नोकरी है एवन में सामिल है यह और बेसिक पे इनका 40,000 रूपए से लेकर 1,40,000 रूपए तक होता है ठीक है अब हम बात करते हैं इसके अर्निंग के बारे में डिड़ बेसिक पे है वो 40,000 रूपए रहेगा कितना रहेगा 40,000 रूपए रहेगा तो यहां से एक मोटिवेशन मिला होगा क्या 40,000 तो बेसिक पे मिल रहे हैं ठीक है अब यहां पर प्यारे सात्यों धेर सारे आपको अलाउंस मिलेंगे बिल्कुल ऐसी गॉर्मेंट जॉप की तर यहां पर एक प्रेक्स नाम से और अलाउंस मिलता है और उसमें मिलता है जो प्रेक्स अलाउंस है यह बेसिक पे का 35% मिलता है तो बेसिक पे 40,000 इसका यदि मैं 35% निकालता हूं तो 14,000 रूपए आता है जो आपको प्रेक्स अलाउंस मिलेगा एचारे यहां पर एचारे के गोडिंग कैलकुलेट करता हूँ तो आपका एचारे बनता है 10,800 रुपए लोकेशन अलाउंस यह एक यहाँ पर लोकेशन कम नाम से अलाउंस मिलता है जो कि बेसिक पे का 10% रहता है और यह अमाउंट हो गया 4,000 रुपए रेटिंग अलाउंस मिलता है 900 रुपए तो इस तर इसके अलावा जो अधर गोडर्मेंट जोब है वहां पर यह अलाउंस नहीं मिलते हैं तो इस तरीके से कुल बिलाकर आपकी जो ग्रोस सेलरी है वह बनती है मेरे प्यारे सात्यों 86,500 रुपए तो 86,500 रुपए आपकी ग्रोस सेलरी बन गई अब इसमें आपके क्या होते है डिडक्षन होते हैं कटोतियां होती हैं सबसे पहली आपकी कटोती होती है प्यारे सात्यों पी एफ की जैसे एनपियस करता है बिल्कुल ठीक उसी तरीके से यहां पर आपका पी एफ कटेगा बेसिक पे और डिये का 10% आपका पी एफ कटेगा 580 रुपए तो 5680 रुपए आपका पी एफ कट गया प्रोफेशनल टैक्स यह स्टेट गॉर्मेंट लेगी तो जिस भी आपका स्टेट में डूटी रहेगी वहां की गॉर्मेंट आपके 200 रुपए टैक्स कर लेगी तो 200 रुपए यह डिटक्ट हो जाएंगे इसके अलावा और भी छोटी-छोटे कई डिड़क्शन होंगे आपके तो उनमें लगबग आपके 690 रुपए कटेंगे तो इस तरीके से टोटल डिड़क्शन कितना हो गया प्यारे सातियो 6570 रुपए का हो गया ग्रोस सैलरी पहले महिने के बंद रही है 86500 रुपए जिसमें डिड़क्शन हो गया 6570 रुपए आपके 1-1 की सैलरी के रही कि जो आपके अकाउंट में ट्रांसपर होगी बहुत मोटिवेस्नल है वैसे आपको ईडिया लग गया होगा कि किनि ट्रांसपर होने वाली हैं लेकिन फिर से डिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक वीडियो को लाइक के नहीं किया है जैनल को सब् 130 रुपेज लग बग 80,000 रुपए केवल 70 रुपए का अंतर है बाकि पूरी-पूरी 80,000 रुपए सेलरी मिल रही है तो आपकी सेलरी कितनी रहेगी 80,000 रुपए में पूरे 70 रुपए कम तो बहुत अच्छी-खासी सेलरी मिल रही है पहले महीने की सेलरी 80,000 रुपए मिल रह ठीक है अब आप अनुमाल लगा सकते हो जब आपका बेसिक पे 40,000 रुपए तब आपकी नेट सेलरी बन रही है 80,000 रुपए जब आपका बेसिक पे 1,40,000 रुपए होगा तो आपकी नेट सेलरी कितनी रहेगी लग बग 3,000,000 रुपए तो यहां से आपको आइडिया लग ही गया होगा कि आपको रिटार्मेंट के समय कम से कम कितनी सेलरी मिलेगी कम से कम तीन लाक रुपे महिने के आपके सेलरी रहेगी overall मैं कहूं प्यारे साथियो साड़े तीन लाक सेलरी पर मंत के इसाब से आप रिटार्मेंट लेकर आओगे बहुत अच्छा खासा अमाउंट मिलेगा बहुत ही शांदर वाला सीन आप चाहते हो कि मैं इसी तरीके से किसी दूसरे टोपिक के उपर वीडियो बनाओ तो अब भी कमेंट करो प्यारे साथियो जब आप कमेंट करोगे तब भी तो मैं वीडियो बनाओगा तो आप कमेंट करो मैं उसको पढ़ूँगा वीडियो बनाओगा और फिर से आपसे रिक्वेस्ट है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो प्लीज एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और आपके जितने भी जिक्री दोस्त हैं सबी के साथ सेयर करें बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखेने के लिए ठैंक्स भाई मेरे प्यारे साथी हूँ